तो hello friends, welcome to my YouTube channel A R educational hub. तो फ्रेंड्स, आज टुडे हम लोग आज बात करने वाले हैं Jharkhand combined entrance competitive examination. Friends, आज इसकी बात करेंगे हम लोग, क्योंकि अभी सबसे बड़ा मैटर यही बना हुआ है, क्योंकि कोरोना ख़त्म होने, अभी तो कोरोना ख़त्म होने के कोई भी चांसेस तो नहीं दिख रहे हैं फ्रेंड्स। आपको भी पता है कोरोना बढ़ते जा रहा है, बट ऐसे सिचुएशन में भी नीट या फिर जेई एडवांस या जेई मेंस, अब बाकी अदर स्टेट जितने भी थे, उत्तर प्रदेश हो या फिर महाराष्ट्र, ये सभी अपने तरफ से अपना जो स्टेट लेवल का exam होता है वो लोग अपना exam करवा चुके हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड जो सबसे बड़ी बात है कि JCECEB यानी झारखंड कंबाइंड जो है, इन्होंने अभी तक अपना exam नहीं करवाया है और इनकी कोई नोटिस भी सामने नहीं आ रही है कि exam होगा या नहीं होगा। इन अभी तक कोई भी इसमें नोटिस नहीं आया है। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता दूं, जो अभी का जो नोटिस आया हुआ है फ्रेंड्स, उसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्या exam होने के चांसेस हैं, कितने चांसेस हैं, उस पर आज मैं बात करने वाला हूं। देखिए, जैसा कि यहाँ पर click here to all online application submission JCECEB 2020। तो यहाँ पर अगर हम लोग क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, तो जितने भी एग्जामिनेशन हो, चाहे bsc nursing हो या फिर paramedical हो, अदर जितने भी exam या फिर जितने भी एग्जाम्स थे इसमें स्टेट लेवल पे, वो सारे exam वहाँ पर शो होते हैं। और उनका जो डेट सबमिशन है, जब डेट का ऑनलाइन फॉर्म भरा रहा था वहाँ से लेकर लास्ट डेट तक सारे वहाँ पर डिटेल दिए हुए हैं। बट इसमें कोई भी ऐसा डिटेल नहीं दिया गया है जो स्टूडेंट को ऐसा लगे कि हाँ मेरा exam होने वाला है, मैं तैयारी कर सकूं। उनको कोई हिंट भी नहीं मिल पा रहा है, ना वो आगे बढ़ पा रहे हैं और ना पीछे हट पा रहे हैं। क्योंकि अगर exam होता है, अगर उन्होंने अच्छे से पढ़ाई नहीं की होगी तो उनको सिलेक्शन मिलेगा नहीं, और अगर बच्चे उसी में लग जाते हैं तो फिर उनका नीट होगा नहीं। तो ऐसे में फ्रेंड्स उनको अपना सिचुएशन के आधार पर उनको तो कह, कहना चाहिए था, अपना नोटिस जारी करनी चाहिए थी कि हाँ exam होगा या नहीं होगा। बट अभी तक इतने दिन हो गए हैं, अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी नोटिस कुछ भी नहीं कहा गया है। यानी इसका सीधा सीधा यही मतलब है कि JCECEB कितना लापरवाह होते जा रहा है कि बच्चे परेशान हैं और ऐसे में कुछ सिचुएशन में कोई कुछ कहता भी नहीं, ठीक है। तो चलिए, ये तो उनकी बातें हो गई। आप हम लोग आप लोगों को बताते हैं, जैसा कि देखिए मैं जैसा कि कह रहा था कि कितने चांसेस हैं कि JCECEB इस बार exam होगा या नहीं होगा। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हो, अभी यहाँ पर शो हो रहा है कि डिप्लोमा एंट्री जो है, लेटरल एंट्री था, उसमें आपको डॉक्यूमेंट जो मार्कशीट होता है ना, जो आपका मार्कशीट होता है वो वहाँ पर अपलोड करने बोल रहा है। जो आपका मार्कशीट होता है वो उसको अपलोड करने बोल रहा है। यानी सीधा सीधा बात है कि आपका जो एडमिशन है वो एडमिशन आपके मेरिट पे होगा। मेरिट यानी जैसे कि मैंने आपको कहा था, अगर किसी स्टूडेंट का अगर 89% हाईएस्ट स्कोर है तो यहाँ से एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा, यानी 89 पे एडमिशन मिलेगा। और उसके बाद जितने भी आएंगे, जितने भी कॉलेज होंगे, जैसा कि फिर अगर किन्हीं का 89 है तो जिनका 88 होगा फिर उनको मिलेगा, जैसे कि किन्हीं का 88% होगा तो उनको मिलेगा। अगर किन्हीं का अगर यहाँ पर देखा जाए अगर 80% भी है तो उनको एडमिशन यहाँ पर मिलेगा। फिर सीट के आधार पर जितने भी सीट खाली रह जाएंगे उन, उन आधार पर उनका एडमिशन मिल जाएगा।
अब फ्रेंड, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि चांसेस कितने हैं इसमें, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब ये exam diploma entry जो लेटरल एंट्री का exam था फ्रेंड्स, इसमें कह दिया गया है कि मेरिट लिस्ट के आधार पर exam होगा। तो ऐसे में यही समझ लेना चाहिए हम लोगों को कि अब JCECEB का जितने भी exam थे, देखिए जैसा कि आपको मैं यहाँ पर दिखा दूँ, यहाँ पर BSc nursing post basic entrance competitive exam 2020, nursing entrance competitive exam, paramedical entrance competitive exam, ये जितने भी exam हैं, यानी इसका सीधा सीधा यही मतलब है कि ये सारे exam नहीं होंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अभी का नवंबर ख़त्म होने वाला है। नवंबर में मात्र सात दिन बचे हैं और ये नवंबर ख़त्म हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है अधिकतर जितने भी बच्चे हैं उन्होंने अगले कॉलेज, जो भी जितना उनका अलग कॉलेज होगा या फिर कोई भी अगर ग्रेजुएशन करना चाह रहे होंगे, बीएससी किए होंगे, तो वो बच्चे अपना कहीं ना कहीं एडमिशन करवा लिए होंगे। तो इतने टाइम गुजर जाने के बाद अभी तो exam होने के कोई भी चांसेस नहीं है। अभी तक तो यही सामने आ रहा है कि कोई भी चांसेस नहीं है। ज़्यादा चांसेस, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस यही है कि आपका जो एडमिशन है वो होगा मेरिट लिस्ट के आधार पर। किस पे होगा फ्रेंड्स? मेरिट लिस्ट के आधार पर आपका एडमिशन होगा। इसलिए बिल्कुल आप इससे अवेयर रहें कि आपका एडमिशन मेरिट लिस्ट के आधार पर ही होना है, ठीक है, क्योंकि कोई नोटिस सामने नहीं आई है और आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने बोल रहा है, यानी आप इसको चेक करते रहिएगा। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है फ्रेंड jceceb.com का, इसको आप चेक करते रहिएगा, ताकि जो आप लोग का भी अगर यहाँ पर देखिए bsc nursing हो या फिर नर्सिंग एंट्रेंस कॉम्पिटेटिव हो, paramedical हो, अगर इसमें भी कहा जाए कि आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना हो तो कहीं ऐसा ना हो कि आप छूट जाए और आप अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पर नहीं डाल पाए, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, यही बात मैंने आप लोगों को बता। तो फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पर चांसेस की बात करूँ तो अगर मैं 100% चांसेस की बात करूँ तो फ्रेंड्स यहाँ पर 90% चांसेस हैं कि exam नहीं होंगी। ये 90% चांसेस हैं फ्रेंड्स कि exam नहीं होंगी, आपके मेरिट के आधार पर ही आपका exam होगा, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में। मैंने आप लोगों को ये बात ज़रूरी समझानी समझी, इसलिए मैंने आपको ये video दिया है। तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।